श्री कृष्णे गोविंद हरे मुरारे हेना थे नारा यणवासुदेवा हरे कृष्णा आज की कथा में आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है भगवान श्री कृष्णोर शीमती राथारानी की गृपा से आपका जीवन सुख में हो 18 जनवरी 2024 आज है ब्रिहश्पतिवार का दिन और आज आप सुनेंगे पौस मास की कथा का 23 वाध्याई और अगर आप ब्रिहश्पतिवार कवरत करते हैं तो ब्रिहश्पतिवार वरत की कथा की वीडियो चैनल पर अपलोड है इस कथा को सुनने के बाद आप उसे भी सुन सकते हैं और अब भगवान श्री राम का ध्यान करके आज की पावन कथा का श्रमण करते हैं श्री सूती जी कहते हैं कि हे नैमिशा रैने निवासियों चक्रतिर्थ से लेकर धनुश्कोटी परियंद 24 तिर्थों का तुमसे वड़न किया अब और क्या सुननना चाहते हो तब मुनी बोले हे सूती जी हम लोग शीर कुंड का महत्मे सुननना चाहते हैं जिसके समीप प चाहा हे मुनिवरों परम पवित्र देवीपूर से पस्चिम थोड़ी ही दूर पर फुल ग्राम के नाम से प्रसिद्ध बड़ा भारी स्थान है जहां से प्रारंब करके श्री राम चंदरजी ने महासागर में से तुबांता है वह फुल ग्राम आतिशय पुन्यतम शेत्र ह महीं पर महापात को का नाश करने वाला चीर कुंड है जो दर्शन, स्पर्स, ध्यान और कीर्टन से भी मोक्ष देने वाला है प्राचीन काल में दक्षण समुद्र के तट पर आतिशय पवित्र फुल ग्राम में वेदोक्त मार्ग पर चलने वाले मुद्गल नामक मुनी नि वे पितामबर से सुसोबित थे, विनता अनंदन गरूड की पीट पर बैठे हुए थे, कौस्तुब मड़ी उनके वक्षा स्थलकी शुभा बढ़ा रही थी और उनके चारों हाथों में शंक, चक्र, गदा और पद्म से सुभायमान थे, उनका दर्शन करके मुद्गल मुन भक्ति एवं प्रेम से विवल हो गये, उनके शरीर में रोमान चुआया, उन्होंने कानों को सुख देने वाले मधूर शब्दों में भगवान विष्णु का स्तवन किया, मुद्गल बोले, पहले संसार के स्रिष्टि करता ब्रह्मा जी के रूप में, तत्पस्चात उसका पालन करने वाले विष्णु के रूप में, तदनंतर, जगत का संहार करने वाले रुद्र रूप में, आप भगवान नारायन को मेरा नमस्कार है, मच्य और कच्छप रूप धारन करने वाले, आप सच्चिदानंद प्रभु को प्रणाम है, वाराह और निस्रिंग रूप रूपधारन करने वाले आपको नमस्कार है वामन और परसुराम रूपधारी आप भगवान को प्रणाम है राम और बल्राम के रूप में आपको नमस्कार है श्रीक्रिष्ण कलकी तथा विज्ञान आत्मा बुद्ध के रूप में आपको नमस्कार है है करुणा सिंधो है न मन से सब के दोशों पर ही दृष्टी रखने वाला हूँ हे हरे कृपया मेरी रक्षा कीजिए महर्सी मुद्गल के इस प्रकार स्तूति करने पर साक्षात भगवान विश्णु मेकी के समान गंभी रवानी में इस प्रकार बोले हे मुद्गल मैं तुम्हारे इस स्तोत्र और यग्य से बहुत प्रसंद हूँ और प्रत्यक्ष रूप से हविश्य को भोग लगाने के लिए तुम्हारे यग्य में आया हूँ मुद्गल ने कहा हे रिशी केज मैं तो कृतार्थ हो गया मेरी धर्म पतनी भी धन्य-धन्य हो गई आज मेरा जन्म सफल हुआ मेरी तपस्य योगी लोग अपने हृते में जिनकी खोज करते हैं उन्हीं आप नारायण को आज मैं प्रत्यक्ष देख रहा हूँ ऐसा कहकर भगवान विश्य के लिए आसन देकर मुनी ने चंदन और पुष्प आधी उपचारों से भगवान को अर्गे देकर उनका पूजन किया और उ उस हविशे के भोजन करने पर अगनी सहीत संपुर्ण देवता त्रिप्थ हो गए इतना ही नहीं रित्वीज यजमान वहां के ब्रामभण तथा जीव लोग में जो कोई भी चराचर प्राणी थे वे सब के सब त्रिप्थ हो गए संपुर्ण जगत त्रिप्थ हुआ ततन देकर मेरे यग्य में हविशे को भोग लगाया है इतने से ही मैं क्रितार्थ हो गया इससे अधिक और क्या वर हो सकता है तथापी हे भगवन आप में निस्चल एवं निसकपट भक्ति सदा बनी रहे यह मेरा प्रथमवर है हे माधव मैं प्रतिदीन सायंकाल और प्रतहकाल आपके स्वरूप भूत अगनी की त्रिप्ति एवं आपकी प्रिती के लिए गाई के दूद से हवन करना चाहता हूँ मेरे ये इक्षा पूर्ण हो यह मेरे लिए दूसरा वर है मुद्गल जी के ऐसा कहने पर भगवान नारायन ने आमरित भोजी देवता विश्वकर्मा स सुर्वे ये मेरे भक्त मुद्गल जी प्रती दिन मेरी प्रसनता के लिए दूद से हवन करना चाहते हैं आता है तुम मेरे आदेश से नित्य सवेरे और संध्या के समय यहां आकर इस सरोवर को दूद से भर दिया करो सुर्भी ने बहुत अच्छा कहकर भगवान की आग्य में होम करो इस से मैं तुम्हारे उपर प्रसन रहूँगा और मेरी प्रसनता से तुम्हें संपुर्ण सिध्धी प्राप्त होगी यह क्षीर सरोवर नाम से विख्यात तीर्थ होगा इसमें स्नान करने वाले मनुष्यों के पांच महापातक तथा अन्याने पाप ततकान दैसे लगा लिया तत्पस्चात महर्शी मुद्गल ने भगवान को प्रणाम किया और भगवान वहीं अंतर ध्यान हो गये भगवान विश्णु के चले जाने पर महर्शी मुद्गल ने प्रती दिन सुर्भी के दूद से श्री हरी की प्रसनता के लिए अगनी में आहुती करते हुए मोक्ष दायक फुल ग्राम में अनेक सौ वर्सों तक निवास किया तदनंतर देहांत होने पर उन्हों ने भगवान विश्णु का साईज़ी प्राप्त कर लिया सूत जी आगे कहते हैं कि अब मैं कपी तीर्थ के महात्मिका वर्ण करता हूँ जिसे पुर्वकाल में सब वानोरों ने मिलकर गंधमादन परवत पर निर्वान किया था उस तीर्थ को बना कर वानोरों ने उसमें हर्च पुर्वक्ष नान किया और तीर्थ के लिए इस प्रकार वर दिया जो मनुस्य भक्ती से विनीत चित्त होकर इस तीर्थ में स्नान करेंगे वे महापात्कों से मुक्त होकर मुक्ष के भागी होंगे इस तीर्थ में गोता लगाने वाले पुर्षो को नरक पह नहीं होगा इसमें श्णान करने वाले लोगों को दर्धरता नहीं प्राप्धोगी यमराज की यातना भी नहीं भोगनी पड़ेगी इस प्रकार इस तीर्थ के लिए वर्दाम देकर कपीशवरों ने दसरतनंदन श्री राम चंदर जी को प्रणाम करके उनसे भी प्रार्थना की हे स्वामिन आप भी इस तीर्थ के लिए अद्बुद वर्दान दे तब वानरों के इस प्रकार प्रार्थना करने पर उनकी प्रीती के लिए श्री राम चंदर जी ने हर्च पुर्वक उस तीर्थ को वर्दान दिया कि इस तीर्थ में गोता लगाने वालों को गंगाशनान का फल मिलेगा प्रियागशनान का पुने प्राप्त होगा तथा सब तीर्थों के फल की प्राप्ती होगी यह अति उत्तम तिर्थ कपियों द्वारा बनाये गया है इसलिए संसार में कपि तिर्थ के नाम से इसकी प्रसिद्धी होगी अता मुक्ष की इच्छा रखने वाले पुर्षों को इस तिर्थ में अवस्य हिश्णान करना चाहिए प्राचीन काल की बात है कुशिक वंस में विश्वामित्र नामक राजा हुए एक समय महाराज विश्वामित्र ने अपने राज्य का निरिक्षन करने के लिए विसाल सेना के साथ प्रित्वी पर घूमना आरंब किया अनेको देशों में घूमकर वे वसिष्ट जी के आच्रम पर गए महात्मा वसिष्ट ने अपनी कामधेनू के प्रभाव से राजा विश्वामित्र का उत्तम आतित्य सत्कार किया कौशिक विश्वामित्र ने कामधेनु का प्रभाव जानकर वसिष्ट जी से वो सब मनोर्थों को देने वाली गाय मांगी, लेकिन वसिष्ट जी ने उसे देना अस्विकार कर दिया, तब वे बल पुर्वक उस गाय को खीज कर ले गए, कामधेनु ने मलेक्षों की बहुत पड़ी सेना उत्पन की, जिससे राजा विश्वामित्र को हार खानी पड़ी, तब उन्होंने महादेव जी की आराधना करके उनसे अनेकों ब्रकार के अस्त्र सस्त्र प्राप्त किये, और वसिष्ट जी के आस्रम पर जाकर उन सब का प्रयोक करना आरंब कर दिया, विश् प्रकार पराजित होने पर विश्वामित्र को बड़ी लज्जा हुई, अब वे स्वयम ब्राह्मणत्व प्राप्ति के उद्धेसे से तपस्या करने के लिए वन में चले गए, उन्होंने उत्तर दिसा में जाकर हिमालय परवत पर कौशी की नदी के पाप नाशक पुन्यम पर एक हजार दिव्य वर्सों तक तपस्या की, निराहार और जितेंद्री रहकर नेत्र बंद करके स्वास और क्रोध को जीत कर वे निश्चल भाव से खड़े रहे, तब इंद्र आदी देवताउने रंभा से कहा, रंभे तुम हिमालय परवत पर कौशी की नदी के किनारे तपस्या करने वाले महामुनी विश्वामित्र को अपने हावभाव से लुभाव, जिस प्रकार भी उनकी तपस्या में विग्न पड़े, वैसा कोई प्रयत्न करो, इंद्र के ऐसा कहने पर रंभा विश्वामित्र के आश्रम पर गई, और मुनी के नेत्रों के सामने होकर सुन्दर रूप धारण करके अपनी मनोहर चेश्टाओं द्वारा उनके मन को लुभाने लगी, इतने में ही मन में आनंद बढ़ाती हुई कोयल भी कुकुठी, पिकी का मधूर कलरव सुनकर और रंभा को वहाँ पस्तित देखकर मुनी वर विश्वामित्र का हरिदै स संसे में पढ़ गया, उन्होंने समझ लिया कि ये सारी कर्टूत इंद्र की है, तब उन्होंने तपोधन के क्रोध में आकर रंभा को श्राब दिया, रंभे मैं क्रोध को जीतने की इच्छा रखता हूं और तू यहां विगने डालने के लिए आकर मेरे क्रोध को बढ़ा रही है, इसलिए तू दस लाख वर्सों तक यहां शिला होकर बढ़ी रहे, शिला अर्थात पत्थर, अब तो जैसे ही महामुनी विश्वामित्र ने शाप दिया, रंभा तुरंत ही ततकाल वहां शिला बन गई, पत्थर बन गई, विश्वामित्र के इस प्रकार शाप दे के लिए दुरलब ब्रामणत प्राप्त कर लिया, फिर उसी पवित्र आश्रम में अगस्त जी के प्रिय शिश्य, श्वेत मुनी ने मोक्ष की इच्छा रखकर बड़ा भारी तब किया, दिर्गे काल तक तपस्या में लगे हुए मुनी वर्श्वेत के आश्रम पर एक दिन कोई राक्षसी आई, उसका नाम था अंगार का, उस भयानक राक्षसी ने मुत्र, रक्त और विष्टाहदी के द्वारा उनके आश्रम को गंदा कर दिया, और अनेकों उपद्रमों से उन्हें सताना रंब कर दिया, तब श्वेत जी ने कुपित होकर विश्वा मितर जी के शाब से शिला भाव को प्राप्त रंभा को ही वायव्य अस्त्र से संयोजित करके उस राक्षसी के उपर फेका, वह शिला वायव्य अस्त्र से प्रेडित होकर राक्षसी के उपर तूट पड़ी, राक्षसी उस शिला के भैसे भाग चली, भागते भागते वह दक्षन प्रश्वामित्र के शाप को प्राप्त हुई वह शिला अपने शिला रूप को छोड़कर रमभा के रूप में परिणत हो गई ततपस चात दिव्यवस्त्रों से शुशोबित होकर वह दिव्यविमान पर चड़ी और बारम बार कपीतीर्थ के महात्मिकी प्रसंसा करती हुई वह अमरावती पुरी को चली गई वह राक्षसी भी घ्रिताची नामक अपसरा थी जो कपीतीर्थ में श्नान करके अपने स्वरूब को प्राप्त हुई इस त्रकार अगस्ति स्वेती जी के प्रसाद से रमभा और घ्रिताची कपीतीर्थ में श्नान करके शिला भाव और राक्षिसी रूप को त्याग कर अपने अपने स्वरूप को प्राप्थ हो गई इसलिए प्रयत्न पुर्वक कपी तीर्थ में स्टान करना चाहिए जैश्री राम आज की कथा का यहीं पर समापन करती हूं और उमीद करती हूं कि आपको यह कथाएं जरूर पसंद आती होंग वीडियो और गुप्त नवरात्री सकड चौत की वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुकी है जरूर आप लोग उसे देख लीजिए और अब आप सुनेंगे श्री नारायण कवच जिसके सुनने मात्रे से ही भगवान श्री हर विष्णू की असीम क्रिपा प्राप्थ होती है और इस कवच को सुनने से हर दिशा में हर दशा में भगवान श्री हर विष्णू आपकी रक्षा करते हैं तो पूरे भक्तिभाव से श्री हर विष्णू के नारायण स्वरूप का ध्यान करके इस पाठ को सुनना चाहिए भगवान श्री हरी गरूड जी की पीट पर अपने चरण कमल रखे हुए हैं अडिमा आधी आठों सिध्या उनकी सेवा कर रही हैं और आठ हाथों में शंक, चक्र, ढाल, तलवार, गदा, बाण, धनुश और पाश, अर्थात, फंदा, धारन किये हुए हैं वेही ओमकार स्वरूप प्रभू सब प्रकार से सब ओर से मेरी रक्षा करें मत्सिमूर्थी भगवान जल के भीतर जलतंतुओं से और वरुण के पास से मेरी रक्षा करें माया से ब्रह्मचारी डूप धारन करने वाले वामन भगवान स्थल पर और विश्वरूप स्रित् प्रित्वी को उठा लेने वाले यग्यमूर्दी वाराह भगवान मार्ग में परशुराम जी परवतों के शिखरों पर और लक्ष्मण जी के सहित भरत के बड़े भाई भगवान राम चंद्र प्रवास के समय मेरी रक्षा करें। भगवान दत्तात्रे योग के विग्णों से और त्रिगुणादी पति भगवान कपिल कर्म बंधन से मेरी रक्षा करें। यग्य भगवान लोकापवाद से और बलराम जी मनुष्यकृत कष्टों से और श्री सेस जी क्रोध वश नामक सर्पों के गणों से मेरी रक्षा करें। भगवान श्रीकिष्ण द्वयपायन व्यास जी अज्ञान से तथा बुद्ध देव पाखंडियों से और प्रमाच से मेरी रक्षा करें। धर्म रक्षा करने वाले महान अवतार धारन करने वाले भगवान कल की पाप बहुल कलिकाल के दोशों से मेरी रक्षा करें। प्रातहकाल भगवान केशव अपनी गदा लेकर, कुछ दिन चड़ जाने पर भगवान गोविंद अपनी बासुरी लेकर, और दो पहर के पहले भगवान नारायण अपनी तीक्षण सक्ती लेकर, और दो पहर को भगवान विश्णू चक्रराज सुदर्शन लेकर मेरी और सायंकाल में ब्रह्मा आदी त्रिमूर्थिधारी माध्व, सुर्यास्त के बाद रिशीकेस, अर्ध रातरी के पूर्वत तथा अर्ध रातरी के समय अकेले भगवान पद्मनाभ मेरी रक्षा करें। रात्री के पिछले प्रहर में स्रीवत्स लांचन श्रीहरी, उशाकाल में खड़कधारी भगवान जनार्दन और सुर्योदे से पुर्वश्टी दामोदर और संपुर्ण संध्याओं में काल मूर्थी भगवान विश्वेस्वर मेरी रक्षा करें। जला डालती है, वैसे ही आप हमारी शत्रू सेना को शीगर से जला दीजिए, जला दीजिए। आप भगवान श्रे कृष्ण के फूखने से भयंकर शब्द करके मेरे शत्रू का दिल दहला दीजिए। एवं यातुधान, प्रमत, प्रेत, मात्रिका, पिशाज तथा ब्रह्म राक्षस आदी भयावने प्राणियों को यहां से तुरंत भगा दीजिए। भगवान की श्रेष्ट तलवार आपकी धार बहुत तीक्षड है। आप भगवान की प्रेरणा से मेरे शत्रू को छिन भिन कर दीजिए। भगवान की प्यारी ढाल आपमें सैक्डों चंद्राकार मंडल है। आप पाप द्रिष्टी, पाप आत्मा, शत्रूओं की आखे बंद कर दीजिए। और उन्हें सदा के लिए अंधा बना दीजिए। सुर्य आधिक्रह, धूम केतू, पुछल तारे आधि केतू, दुष्ट मनुस्य, सर्प आधि रेंगने वाले जन्तू, दाढ़ों वाले हिंसक पशू, भूत प्रेत आधि तथा पापी प्राणियों से हमें जो जो भै हो और जो हमारे मंगल के विरोधी हो, वे सभी भगव पुर्ति भगवान गरुण और विश्वक सेंजी अपने नामों चारण के प्रभाव से हमें सब प्रकार की विपत्तियों से बचाएं, श्रीहरी के नाम, रूप, वाहन, आयुद तथा स्रेष्ट पारसद हमारी बुद्धी, इंद्रिय, मन और प्राणों को सब प्रकार की आपत्तियों से बचाएं, जितना भी कार्य अत्वा कारण रूप जगत है, वह वास्तों में भगवान ही है, इस सत्य के प्रभाव से हमारे सारे उपद्रव नश्ठ हो जाएं, जो लोग ब्रह्म और आत्मा की एकता का अनुभव कर चुके हैं, उनकी द्रिष्टी में भग चित रूप से सत्य है, इस कारण सर्वग्य सर्व व्यापक भगवान श्री हरी सदा सर्वत्र सब स्वरूपों से हमारी रक्षा करें, जो अपने भयंकर आट्टाहास से सब लोगों के भय को भगा देते हैं, और अपने तेज से सब का तेज ग्रश लेते हैं, वे भगवान दिशा विदिशा में नीचे उपर बाहर भीतर सब और से हमारी रक्षा करें, हे देवराज इंद्र, मैंने तुम्हें यह नारायन कवच सुना दिया है, इस कवच से तुम अपने को सुरक्षित कर लो, बस फिर तुम अनायास ही सब दैत्य, युध पत्यों को जीत कर लोग जो इस वैशनवी विद्या को धारण कर लेता है, उसे राजा, डाकू, प्रेत, पिशाच, आदी और बागादी हिंशक जीवों से कभी किसी प्रकार का भै नहीं होता, हे देवराज, प्राचीन काल की बात है, एक कौशिक गौतरी ब्रामभन ने इस विद्या को धारण करक योग धारणा से अपना शरीर मरू भूमी में त्याग दिया, अब जहां उस ब्रामभन का शरीर पड़ा था, उसके उपर से एक दिन गंधर्वराज चित्ररत अपनी इस्त्रियों के साथ विमान पर बैठ कर निकले, वहां आते ही वे नीचे की और सिर्किये विमान सहित आ प्रवाहिनी सरस्वती रदी में प्रवाहित कर दिया, और फिर स्नान करके वे अपने लोग को चले गए, श्री सुकदेव जी कहते हैं, हे परिक्षित जो पुरुष इस नारायन कवच को समय पर सुनता है, और जो आदर पुर्वकी से धारन करता है, उसके सामने सभी प्रा को जीत लिया, और वे त्रैलुक्य लक्षमी का उपभोग करने लगे, श्री नारायन कवच संपुर्ण हुआ, और अब आप सुनेंगे श्री विश्नु सहस्त्र नाम स्तोत्र, ओम विश्वम विश्वर वशटकारो भूत भव्य भवत्रभू, भूत कृत भृत भृत भृ अक्षर एवच, योगो योग विदामनेता, प्रधान पुरुषेश्वर, नार सिंगव पूश्रीमान केशव पूरुसोत्तम, सर्व शर्व शिवस्थानुर भूतादिर निधिर्व्यय, संभवो भावनो भर्ता, प्रभव प्रभुरिश्वर, स्वयंभु शंभु प्रभूतस्त्रिककुपधाम, पवित्रम्मंगलंपरम, इशानह प्राण दह प्राणु, जेश्ठा-श्रेष्ठ प्रजापति, हिरण्यगर्भो, भूगर्भो, माधवो, मदु सूधन, इश्वरो विक्रमी धन्वी, मेधावी विक्रमहक्रम, अनुत्तमो दुराधर्ष शुरेष शरणम्षर्म विश्वरेता, प्रजाभव, अहसमवत्सरो व्याल, प्रत्यय सर्वदर्षन, अजसर्वे स्वरसिध, सिध्धे सर्वादिर्चुत, वृषाकपिरमेयात्मा सर्वयोग विनीश्रित, वसुर्वसुमना सत्य समात्मा सम्मिता सम, अमोग पुंदर आप्ष्व करति रुधरय बहुषिरा बभ्रुर विश्वयोनी सुचिश्रव अम्रित हश्ष्वत स्थानुर वरारूहो महात्रपास रवगह सर्व विद्भानुर विश्वक्सेनो जनार्धना वेदो वेद विद्विद व्यंगो वेदांगो वेद्विद कभी लोकाध्य सुराध्यक्षो धर्माध्यक्ष ख्रिताकृत चतुरात्मा ्चतुरुयो हस् चतुरु द्रुष्ट्स चतुर्भुजा। भ्राजेश्रुर्भोजे नमभोकता सहिस्रुल्ट्र जगदाती च अन्गोविजयो जेता विश्वयो नीह पुनर्वसु। उतिन्द्रो वामन प्रान्षुरु मोख सुचरुर्जिता अतिंद्र संग्रह सर्गो धृतात्मानिय मोयमा वेध्यो वेध्य शदायोगी वीरह माधवो मदू अतिंद्रियो महामायो महुत्साहो महाबलह महाबुद्धिर महावीर्यो महाशक्तिर महाध्युति अनिरदेश्यवपूश्रिमानमेयात्मा महादृत्रिक महिश्वासु महिभर्ता श्रीनिवास सतामगति अनिरुद्ध सुरानंदो गोविंदो गोविंदामपति मरीचिर्दमनो हंसा सुपर्णु भुजुकोत्तमा हिरन्यनाभ सुतपा पद्मनाभ प्रजापती अम्रित्यु सर्व दिक्सिंह संधाता संधिमानस्तिर अजोदूर मर्षड शास्ता विश्रुतात्मा सुरारिहा गुरुडगुर्त मोधामा सत्य सत्य पराक्रमा निमिशो श्रग्वी वाचश्पती रुदारधी अग्रनित ग्रामनी श्रीमा न्यायो नेता समीरण सहस्त्र मुर्धा विश्वात्मा सहस्त्राक्षा सहस्त्रपात आवर्तनोनी वृत्तात्मा सम्रिता संप्रमर्दन अह संवर्तको वह निर्निलोधर निधरह सुप्रसादह प्रसन विश्णूर विश्परवावरिशोदर वर्धनो वर्धमानस्य विविक्तः शुर्तिसागर सुभुजोदूर्धरो वाग्मी महेंद्रो वसुदो वसु नैकरूपो ब्रिहद्रूप शबिविष्टः प्रकाशना ओजस्ते जो दुतिधर प्रकाशात्मा प्रतापना युगादिक्रिद्यु गावर्तो नेकमायो महाशना अद्रिश्य अव्यक्त रूपस्च सहस्त्रजित नंतजित इस्टो अविशिष्ट सिष्टेष्ट सिखंडी नहुसो व्रिश प्रोधाक्रोद कृत करता विश्वभाहूर महीधर अच्चुत प्रतित प्राण अध्मनाभो अर्विंदाक्ष पद्मगर्भ शरीर भृत महरधिर दोव्रिद्धात्मा महाक्षो गरुडद्वज अतुलाशर भोभीमो समयक्जो हविरहरी सर्वलक्षन लक्षन्यों लक्ष्मिवान समितिन जया विक्षरो रोहितो मार्गो हेतूरदा मोदर सह महीधरो म पहाभागो वेगवानमिताशन उद्भवा छो भणो देव स्रीगर्भ परमेश्वर करणं कारणं करता विकरता गहनो गुवा व्यवसायो व्यवस्थान संस्थान स्थान दोध्रुव, परर्थी परमस्पस्तुष्ट, पुष्ट असुभेक्षण, रामो विरामो विर्जो मार्गो नेयो नेयो नेया, वीर शक्तिमताम्ज्रेष्टो धर्मो धर्मविदुत्तम, व्यकुंठ, पुर्ष, प्राण, प्र महाधना अनिर्विर्ण Kingdom slower becoming devoted to the स्वापनास्वभ सोभ्यापी नेक आत्मानेक कर्मकृत वत सरोवतसलोवस्यरत्नगर्भो धनेश्वरह धर्मगुप धर्मकृत धर्मकृत्धर्मी सदसक्षर मक्षरम अविज्याता सह ष्थरान्सूर्विधाता गभस्ति नेमिही सत्वस्थ सिंहो भूत महिश्वर आदि देवो महादेवो देवेसो देव भिरित गुरु उत्तरोगो पतिर गोप्ता ज्यान गम्या पुरातना शरीर भूत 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 भोक्ता कपिंद्रो भूरि दक्षिना सोम्मः अमृत पहजोमा पुरुजित प्रमा अत्रिविक्रमा महर्शी कपिला चार्य कृतज्यों में दिनीपति त्रिपदस्त्रि दशाध्यक्षो महाश्रिंग अक्रितांत्रित महावराहु गुविंद सुखेळ कनकांग दी गुईयो गभीरो गहनो गुप्तस्चक्रगदाधर वेथा स्वांगो अजिता कृष संकर्षणों चुत वरुणो बारुणो वरिक्ष पुसकराक्षो महामनाह भगवान भगहानन दी वनमाली हलायु था आदित्यो जोती रादित्या सहिश्णोर गति सत्तमा सुधन्वा खंड पर्शूर दारुणो द्रविडा प्रदा दिविस्तिरिक्सरव द्रिग्व्या वरिशभाग्चो वरिशप्रिया अनि वर्ति निव्रितात्मा संचेप्ता चे मिकृच्चिवardश्री शृपतित्यमतर शृद Śृदाश्रीशा शृणीवास शृनिदी श्री शृविभावन शृधर Schmidt शृकरश्रेया Però शृमान लोक त्रयाश्रिया स्वक्षा स्वंग शतानंदो नंदिर्जो तिर्गणेश्वर, विजीद आत्मा विधेयात्मा सत किर्थेश्चिन संसेः उदिरणा सर्व तक्षसुर निशा शाष्वयदास्थीर भूजयो भूशनो भूतिर विशोक शोकनाशन अर्चिसमानर्चिधा कुम्पोः विष्धात्माविशोधना अनिरुध्धोः अप्रतिरथ अप्रद्योंणो है, पुर्ण पुरैता पुन्या पुन्या किरते रिनामया मनुजवस्तिर्थकरो वसुरेता वसुप्रदा वसुप्रदो वासुदेव वसुर्वसु मनाहवी सत्गती सत्किर्ती सत्ता सत्भूती सत्परायन शूर सेनो यदुस्रेष्ठ सन्निवास सुयामुन भूतावासो वासुदेव सर्वासुनिलियो अनल दर्पहादर पदो द्रिप्तो दूर्थरो था पराजित विश्वमूर्तिर महामूर्तिर दिप्तमूर्तिर मूर्तिमान अनेकमूर्तिर अव्यक्त शत्मूर्ति शतानन एको नैक सवक किम यत्तत पदमनुत्तमं लोकनाथो माधोवो भक्तवस्चल सुवर्णवर्णो हे मांगो वरांगस्चक्न्दनांगदी वीरहा विष्मह सुन्यो घृताशीर चलस्चल अमानी मान दोमान्यो लोकस्वामी त्रिलोकद्रिक सुमेधा मेतजो धन्या सत्यमेधा धराधर तेजो वृष्य द्वितिधर शर्वसस्त्र भृतामवर प्रग्रहो निग्रहो व्यग्रो नैकश्रिंगो गदाग्रज चतुर मूर्टिस चतुर भाहुस चतुर व्युहस चतुर गती चतुर आत्मा चतुर भावस चतुर वेद विदे कपात समावर्तो अनिवरतात्मा दूर जयो दुरती क्रमा दूर लभो दुर गमो दुर्गो दुरावासो दुरारिहा शुभांगो लोक सारंग शुतंतु श् इंद्र कर्मा महाकर्मा कृत कर्मा कृतागमा, उद्भव सुन्धर सुन्धो रत्ननाभ शुलोचन, अर्को वाल स्रिंगी जैंता शर्वविज्याई, सुवर्ण विन्दू रक्षोभ्य सरववागी महाहरदो महागर्तो महाभूतो महानिधि, कुमुदः कुंदर कुंद प सप्तेधा सप्त वाहन, अमूर्दिरणगो अचिंत्यो भैक्रित भैनासन, अनुर्ब्रिहत क्रिशास्थूलो, गुल्ब्रिण निर्गुलो महान, अध्रित स्वध्रित स्वास्य प्राग्वांशो वन्षवर्धन, भारभृतिकतितो योगी योगी ससर्वकामद, आश्रमा छामा सुपरणो वायु वाहन, धनुर्धरोर धनुर्वेदो दन्डोदम इतादमा, अप राजिता सर्वसहू नियंता अनियमोयमा, सत्ववांसात्विक सत्य सत्य धर्म परायन, अभी प्र्याया, प्रियार होर्ह, प्रियक्रित पिल्ति वर्धन, विहाय सगतेर जोती, सविता अरविलोचन, अनन्तोहुत भुगभोगता, सुखदो नैक जोग्रज, अनिर विन्ना सदामर्शी, लोकाधेष्ठा अनमदभुत, सनात सनातंतमा, कपिला, कपिरप्यया, स्वस्तिदा स्वस्तिक्रि स्वस्ति, स्वस्तिभुग स्वस्ति दक्षन, रोद्रह संतो जीवन पर्यवस्तित, अनन्त्रूपो, अनन्तस्रिट, जित्मन्यूर भयापह, चत्रष्टो, गभिरात्मा, विदिचो, व्यादिशोदिश, अनादिर भूर्भु, लक्ष्मी, स्वीरो, रुचिरांगद, जन नो, जन जन मादिर भीमोभीम पराक्रम, आधार नीले योधाता, पुस्पहास, प्रजागर, उर्ध्वग, सत्पथाचार, प्राणद, प्रणवापण, प्रमानम, प्राण, नीलिय, प्राण, भृत, प्राण, जीवन, तत्वम, तत्वविदे कात्म, जन्मे मृत्यो, जरातिग, फूर्भु, अस्व, स्तरुस्तार, सविता, यग्यो, यग्यपतिर्यज्वा, यग्यांगो, यग्यवाहन, यग्यभृध्यग्य, गृध्यग्य, यग्यभुग, यग्यसाधन, यग्यांति, गृध्यग्य, गुह्य, मन्य, मन्ना, देवच, आत्मयो, नी, स्वैम, जातो, वैखान, सामगायन, देवगी, नंद, श्र तुलसी महरानी करू विने सिरनाय जो मम हो संकट विकट दीजे मात नशाय नमो नमो तुलसी महरानी महीमा अमितन जाय बखानी दियो विष्ण तुमको सन माना जग में चायो सुयस महाना विष्ण प्रिया जय जयति भवानी तिहूं लोक की हो सुख खानी भगवत पूजा करे जो कोई बिना तुम्हारे सफल न होई जिन घर तव नहीं हो या निवासा उस घर कर ही विष्ण नहीं बासा करे सदा जो तव नित सुमिरन तेहिके काज हो या सब पूरन कार्तिक मास महात्म तुम्हारा ताको जानत सब संसारा तव पूजन जो करे कुवारी पावे सुंदर वर्श कुमारी करे जो पूजा नित प्रतिनारी सुख संपति से होय सुखारी ब्रिद्धा नारी करे जो पूजन मिले भक्ति होवे पुल कितमन श्रद्धा से पूजे जो कोई भवनिदि से तर जावे सोई कथा भागवत यग्य करावे तुम बिन नहीं सफलता पावे चायो तब प्रताप जग भारी ध्यावत तुमें सकल चित धारी तुमी मात यंत्रं तंत्रन में सकल काज सिद्धी होवे छण में ओश धिरूप आप हो माता सब जग में तव यश विख्याता देवरिशीमुनी और तप धारी करत सदा तव जै जै कारी वेद पुरानन तव यश गाया महिमा अगम पार नहीं पाया नमो नमो जै जै सुख कारनी नमो नमो जै दुख निवारनी नमो नमो सुख संपति देनी नमो नमो अग काटन चेनी नमो नमो भक्तन दुख हरनी नमो नमो दुष्टन मद चेनी नमो नमो भव पार उतारनी नमो नमो परलोक सुधारनी नमो नमो निज भक्त उबारनी नमो नमो जन काज सवारनी नमो नमो जै कुमति नशावनी नमो नमो सब सुख उपजावनी जयती जयती जय तुलसी माई ध्याउं तुमको शीष नवाई निजजन जानी मोही अपनाओ बिगडे कारज आप बनाओ करूं बिनै मैं मात तुमारी पूरण आशा करहू हमारी शरण चरण कर जोरी मनाऊं निशदिन तेरे ही गुडगाऊं करहूं मात अब मोपर दाया निर्मल होए सकल ममकाया मांगूं मात यही बर दीजे सकल मनोरत पूरण कीजे जानू नहीं कचुनेम अचारा छमहूं मात अपराद हमारा बारह मास करे जो पूजा ता सम जग में और नहीं दूजा प्रतमही गंगा जल मंगवावे फिर सुन्दर श्नान करावे चंदन अक्षत पुष्प चढ़ावे धूप दीप नैवेद्य लगावे करे आच मन गंगा जल से ध्यान करे रिदै निर्मल से पाठ करे फिर चालीसा की अस्तुति करे मात तुलसा की यह विधि पूजा करे हमेशा ताके तन नहीं रहे कलेशा करे मास कार्तिक का साधन सोवे नित पवित्र हुई जाही है यह कथा महा सुखदाई पढ़े सुने सो भवतर जाई यह श्री तुलसी चालीसा पाठ करे जो कोई गोविंद सो फल पावही जो मन इच्छा होई तुलसी चालीसा संपूड और अब आप सुनेंगे तुलसी महरानी की आर्थी हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो धन्य तुलसी पूरण तप की नो शालिग राम की बनी पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो जाके पत्र मंजरी को मले श्रीपती कमले चरण लपटानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो धूपदीपने वेद्य आरती धूपदीपने वेद्य आरती पुष्पन की वरसा बरसानी नमो नमो हरी की पत्रानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो छप्पन भोग छत्ति सोव्यंजन बिन तुलसा हरी एक नमानी नमो नमो तुलसी महरानी नमो नमो हरी की पटरानी नमो नमो सभी सखी मैया तेरो यशे गावे भक्ति दाने दीजे महरानी नमो नमो तुलसा महरानी नमो नमो हरी की पटरानी नमो नमो प्रेम से बोलिए तुलसी मैया की जै दूस्तों उमीद करती हूँ आज की कथा आपको जरूर पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए मिलती हूँ आप से अगली वीडि जै श्री रादे